नमस्कार दोस्तों, JP stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह डिक्टेशन 70 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि हिंदी डिक्टेशन रहेगा। 7 मिनट तक बोला जाएगा, 10 सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ आपको Teligram ग्रुप पे मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही Teligram ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं। रेडी स्टार्ट। देश में लोकसभा चुनावों की घोषणा हो चुकी है। एक ओर राष्ट्रीय से लेकर क्षेत्रीय दल अपनी चुनावी फतह हासिल करने के इरादे से कमर कस रहे हैं, तो दूसरी ओर चुनावी तिथियों की घोषणा के बाद चुनाव आयोग शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराने की व्यापक तैयारियों में जुटा है। इस बार भी चुनाव 7 चरणों में होने जा रहा है, जिसमें 2 माह से अधिक का समय लगेगा। मतदान का पहला चरण 19 अप्रैल से आरंभ होकर 1 जून को खत्म होगा। चुनावी अवधि यदि कम रहती तो ज़्यादा उपयुक्त होता। इस दौरान देश आचार संहिता से आबद्ध रहेगा। इस बार 96 करोड़ से अधिक मतदान केंद्र में नई सरकार चुनेंगे। मतदाताओं की बढ़ी इस संख्या का महत्वपूर्ण पहलू 12 राज्यों में महिला मतदाताओं की संख्या बढ़ना रहा। 4 जून को परिणाम घोषित होंगे। इस बार के चुनावी परिणामों की अहमियत इसलिए भी है कि यह 21वीं सदी में देश की राजनीति की दशा और दिशा तय करेंगे। उत्सुकता तो यह भी रहेगी कि क्या मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनकर पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की बराबरी कर पाएंगे।
सबसे अहम सवाल, उत्तर भारत में अपनी जड़ों को मजबूत करने में सफल रही भाजपा इस बार अपने दक्षिणी अभियान में कितनी कामयाब हो पाएगी? देश की सबसे पुरानी और छह दशक से अधिक अवधि तक केंद्रीय शासन और अन्य राज्यों में शासन की बागडोर संभालने वाली कांग्रेस पार्टी क्या फिर से अपनी सूखती जड़ों को हरा भरा बनाने में सफल हो पाएगी? क्या क्षेत्रीय दल अपने अपने राज्यों में अपनी पूर्ववत मजबूती कायम रख पाएंगे? अब मुद्दों की चर्चा करते हैं। इस बार चुनाव ऐसे समय पर घोषित हुए हैं जब सर्वोच्च न्यायालय की पहल पर सरकारी चुनावी बॉन्ड योजना को निरस्त कर दिया गया और राजनीतिक दलों के चुनावी चंदे को लेकर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। भाजपा का इस बार दिया गया यह नारा इस बार 400 पार ज़्यादा मतदाताओं को प्रभावित करेगा या संयुक्त विपक्ष आईएनडीआई का दिया गया नारा इस बार 300 पार वाला। महाराष्ट्र में रविवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी की समाप्त हुई भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जिस तरह शिवसेना उद्धव ठाकरे, राष्ट्रीय कांग्रेस दल के नेता शरद पवार, नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला, पीडीपी नेता महबूबा और राजद नेता तेजस्वी यादव एक साथ मंच पर दिखाई दिए, वह कितना प्रभावशाली रहेगा। इन नेताओं ने अपने अपने भाषणों में ईवीएम, वीवीपीटी मशीनों की विश्वसनीयता, विपक्षी नेताओं के खिलाफ ईडी, सीबीआई छापों की कार्यवाहियों, महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दों को उठाया, वह मतदाताओं पर कैसी छाप छोड़ेंगे? पंजाब में केजरीवाल की आप और पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की एकला चलो की राजनीति क्या गुल खिलाएगी? वहीं भाजपा अपनी उपलब्धियों और मोदी की गारंटी के साथ देश की तीसरी बड़ी वैश्विक अर्थशक्ति बनाने के संकल्प के साथ तो कांग्रेस अपनी नारी न्याय गारंटी के जरिए चुनावी वैतरणी पार कर सत्ता तक पहुंच बनाने के इरादा रखती हैं। स्टॉप।